दोस्तो जब से कफिल सर्मा का शो दा कफिल सर्मा शो टीवी पर सुरू हुआ है तभी से कफिल सर्मा इंडियन टीवी के हाइस्ट पेड एक्टर बन गए हैं और इनका मुगाबला करना किसी भी दूसरे टीवी एक्टर के लिए उतना ही मुश्किल है जितना की माउंट एवर आसमान फाडगर भर्माण में पहुंजाती है और वो बन जाते हैं सबसे हाइस्ट पेड़ एक्टर दोस्तों मैं आपर बात कर रहा हूं बॉलिवुड के नन अदर दैन भाई जान सल्मान खान की वैसे तो कफिल सर्मा पूरे साल टीवी पर हाइस्ट पेड़ एक्टर बने करते हैं कि एक प्रकार से वह रेंग रेंग कर ही चल रहे होते हैं देखे पहले की बात करें तो टीवी स्टार्स को शोज में काम करने के लिए ज्यादा पैसा नहीं मिलता था लेकिन जैसे ही गेम शो और रेयलिटी शोज की शुरुआत हुई टीवी पर रुप्यों की बार प्रकार सबसे चल करते हैं हार एपिसोड की लीए 55 क्रोड रुप्य से जादा मिलता है लेकिन सवाल उठता है कि सब से ज्यादा फीस कोण लेता और कि स्चय करने तो radio शोज करने की सामने आ रहा ही एक रिपोर्ट की माने तो बिग बोस सीजन 17 के लिए सलमान खान एक एपिसोड के लिए 12.50 करोड यानि कि 12.50 करोड रुपए चार्ज कर रहे हैं यानि कि हर वीक 25 करोड रुपए सलमान खान अपनी जेब के अंदर डाल कर घर ले जाएंगे देखें मैं आपको बता कि बिग बोस 16 के दौरान ये बात सामने आई थी कि सलमान खान ने इसके लिए 1000 करोड रुपए फीच ली है अलाकि बाद में खुद सलमान खान नहीं इस न्यूज को गलत करार ठहरा दिया लेकिन अब सीजन 17 के लिए सामने आ रही इस खबर की माने तो ये दावा किया जा होगर रहा ह है कि इस बार सल्मान खॉश्ट करने के लिए 12.50 डुरुपए चार्ज करने वाले हैं अब ऐसे में दोस्तों कफिल शर्मा सल्मान खान का मुदा कहां कर पाएंगे जहां कफिल शर्मा अपन शोधा कफिल शर्मा खोंकर एक के लिए चार्ट करते हैं एक से डेड़ करोड रुपए तो वहीं सलमान खान साड़े बारा करोड रुपए चार्ज कर रहे हैं विग बोस सीजन सेवंटीन के लिए अब इन दोनों ही रकम में कितना फर्क और कितना अंतर है यह तो आप खुछ से ही कैल्कुलेट कर सकते हैं बाकि दोस्तों बि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक दूर कर देना और चैनल पर नहीं है तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब इसी के साथ मैं आप से लेता हूं अलविदा मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक जैहिंद